कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए pav bhaji की recipe लेके आई हूँ। pav bhaji बहुत ही न्यूट्रिशियस और होल मील है। जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं वो pav bhaji में बड़े शौक से खा लेते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलता कि उन्होंने कौन सी सब्जी खाई है। दोस्तों, ना सिर्फ ये ईजी है खान बनाने में, बल्कि खाने में न्यूट्रिशियस भी है और बड़ी ज़्यादा इसमें ऑयल भी ज़्यादा नहीं पड़ता। तो इस हेल्दी मील को चलिए बनाना शुरू करते हैं pav bhaji को।
तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं pav bhaji. इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले ज़रूरी है आलू। हम जितनी क्वांटिटी में आलू लेंगे उतनी क्वांटिटी में हम मिक्स वेजिटेबल्स लेंगे अपनी पसंद से कोई भी। तो मैं दो कप आलू लूँगी और दो कप कोई भी सब्जियाँ आप अपनी पसंद से ले लें। इसमें लौकी अच्छी लगती है, मैं एक बैंगन भी ले रही हूँ थोड़ा सा, थोड़ी सी फूल गोभी और ये फ्रेंच बीन्स हैं और साथ में पंपकिन है। आप बाज़ार में जो pav bhaji खाते हैं उसमें पंपकिन और लौकी ज़रूर पड़ी होती है। तो आप आलू लें जितने, जैसे दो कप आलू लेंगे कटे हुए, हम दो कट दो कप ही कटी हुई सब्जियां लेंगे। साथ में हम लेंगे थोड़े से मटर, ये ऑप्शनल है, आपको अच्छे लगे तो आप ऐड करें। और अभी हमें चाहिएगा नमक, हल्दी और एक कप पानी। तो हम सबसे पहले प्रेशर कुक कर लेते हैं सभी सब्जियों को। तो चलिए अब सारी सब्जियों को हम प्रेशर कुक कर लेते हैं। मैंने इसमें डाली है आधा टीस्पून हल्दी और इसमें मैं डेढ़ टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ और साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी, वो एक कप के करीब पानी है। हम सब्जियों को दो से तीन विसल दिलाने के बाद पाँच से सात मिनट तक कम आंच पर पकाएंगे और फिर गैस बंद करके कुकर खोल लेंगे। हम इसे दस से पंद्रह मिनट तक पकाएंगे जब तक कि सारी सब्जियां ना गल जाएं। और हम अब प्रेशर कुकर की लेट लगाते हैं। पहले एक दो विसल आने के बाद हम गैस को कम कर देंगे। तो देखिए सब्जियां हमारी पिछले पंद्रह मिनट से कम आंच पर पक रही थी, अच्छे से गल चुकी हैं ये। और मैंने प्रेशर रिलीज़ करने के बाद प्रेशर कुकर खोल लिया है। तो आप देख रहे हैं सब्जियां पक चुकी हैं और अब हम इन्हें मैश करेंगे। जो pav bhaji मैशर या कोई भी मैशर आप ले लें, इसे आप हाथ से अच्छे से मैश करें, ब्लेंडर में मैश ना करें, आप इसे हाथ से गर्म ही मैश करें। तो देखिए सभी सब्जियां अच्छे से मैश हो गई हैं, इन्हें हमें गर्म ही मैश करना है और एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। अब हम तड़के की तैयारी करते हैं और इसे एक तरफ रख देते हैं। आप चार से पाँच टमाटर लें और उन्हें मिक्सी में पीस लें और एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना लें। और हमें चाहिए होगी साथ में थोड़ा सा तेल तड़के के लिए। दोस्तों ये pav bhaji मसाला है जिससे असली जायका आता है pav bhaji का। ये बड़ी आसानी से हम घर पर भी बना सकते हैं। मैं इसकी recipe भी जल्दी शेयर करूंगी। साथ में हमें चाहिए नमक, थोड़े से कटे हुए बारीक प्याज और नींबू और मक्खन तो दोस्तों हमें ज़रूर चाहिए होगा। साथ में जिंजर गार्लिक पेस्ट। अगर आप गार्लिक नहीं खाते तो खाली जिंजर पेस्ट का इस्तेमाल करें। मैंने पैन में ऑयल ऐड किया है दोस्तों एक टेबलस्पून और अब मैं इसमें अनियंस ऐड करूंगी दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए। आप इन्हें अच्छे से भूनें पर इसे ब्राउन ना करें, बस पाँच मिनट तक अच्छे से चलाएं।
अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक tablespoon ginger garlic paste. आप खाली गार्लिक को हटाकर जिंजर का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकती हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून हम pav bhaji मसाला। pav bhaji मसाला बाज़ार में आराम से मिल जाता है। इसमें सभी मसाले होते हैं जो pav bhaji को टेस्टी बनाते हैं। तो हम इसमें अब एक टेबलस्पून pav bhaji मसाला ऐड करेंगे और इसे भी पाँच मिनट तक चलाएँगे, लेकिन हम आंच को थोड़ा सा मीडियम या कम कर देंगे। चलिए अब इसमें ऐड कर देते हैं टमाटोज़ जो मैंने मिक्सी में पीस कर रखे हुए हैं। ये पाँच टमाटर हैं। आप अच्छे से लाल टमाटर लें, जितने लाल होंगे उतना अच्छा होगा। तो चलिए अब इसमें ऐड कर देते हैं मटर भी। तो मटर मैं एक टेबलस्पून मटर के दाने ऐड कर रही हूँ। मटर के दाने देखने में अच्छे लगते हैं इसलिए ऐड कर रही हूँ। कुछ लोग मटर पसंद नहीं करते हैं तो वो ना डालें। तब हम इसकी सीजनिंग कर देते हैं। मैं इसमें डालूँगी एक टीस्पून नमक। तो चलिए इसमें एक टीस्पून हम नमक भी ऐड कर देते हैं। अब हम इस मसाले को ढक देंगे जब तक कि टमाटर थोड़े पक ना जाएं, तो इसमें पाँच से सात मिनट तक हम इसे ढककर पकाएंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं टमाटर कैसे पक गए हैं। टमाटर देखिए बहुत अच्छे से पक गए हैं, मटर भी गल गए हैं, रंग भी अच्छा है। तो हम इसमें अब सारी सब्जियां जो हमने मैश करके रखी हुई थी उसे हम ऐड कर देंगे और इसे पाँच मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए मैंने अच्छे से मसाले में सब्जी ऐड कर ली है और अब मैं इसे ढककर कम आंच पर पाँच मिनट पकाऊंगी ताकि सारे फ्लेवर्स सब्जी में आ जाए और बड़ा अच्छा सा टेस्ट आए। चलिए साथ ही दोस्तों हम थोड़े pav सेक लेते हैं। हम अच्छे से मक्खन लगाएंगे और pav को सेक लेंगे। और दोस्तों अगर pav आपके घर के पास नहीं मिल रहे हैं तो आप इसे ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं, वही स्वाद आएगा। तवे पर अच्छे से pav को सेक लेते हैं करारा होने तक। अगर pav नहीं है तो हम ब्रेड को सेक लेते हैं। चलिए ढक्कन हटाकर देख लेते हैं सब्जी कैसी बनी है। देखिए pav bhaji की bhaji तो बिल्कुल अच्छी बनी है, पक गई है।
देखिए pav bhaji भी लगभग तैयार है, ये बिल्कुल पक चुकी है, टमाटर भी गल चुके हैं।
अब मैं गैस को भी बंद कर रही हूँ। ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है दोस्तों।
आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर थोड़ा पतला करना चाहें तो पतला कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे ही पसंद है।
अगर आप चाहें इसको थोड़ा नरम पसंद करती हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे दो मिनट और पका लें।
तो चलिए इसे हम गैस को कर देते हैं बंद।
तो मैं इसे सर्व कर रही हूँ। इसे सर्व करेंगे मक्खन और नींबू के साथ।
और जो pav bhaji बन गई है इसे सर्व कर देते हैं।
तो चलिए देखिए मैंने pav bhaji को सर्व कर दिया है। अब मैं इसमें सबसे पहले तो नींबू निचोड़ूंगी क्योंकि नींबू से ही सारे फ्लेवर्स आते हैं। तो चलिए इसमें थोड़ा सा ताज़ा नींबू निचोड़ देते हैं। pav bhaji में दोस्तों बटर भी बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। आप pav bhaji को जब सर्व करें तो उसमें नींबू निचोड़ दें और बहुत सा मक्खन डाल दें। तो देखिए मैंने सर्व भी कर दिया है pav bhaji को थोड़ी सी सैलेड के साथ और नींबू के साथ और मक्खन के साथ। pav भी सेक लिए हैं। दोस्तों pav bhaji खाने को तैयार है और ये बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है, बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी मील है ये। तो देखिए दोस्तों बनके तैयार है pav bhaji. मुझे उम्मीद है दोस्तों ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी और आप इसे ज़रूर बनाएंगी। और जो बच्चे सब्जी नहीं खाते उनके लिए बेहतर ऑप्शन है ये। अपना ख्याल रखिए दोस्तों और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, cook with Monika.